आज हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे आप कपड़े से वशी करण कर सकते हैं और किसी भी इस तरी को अपने वश में कर सकते हैं ये बेहद आसान तरीका है इससे आप किसी भी इस्तरी को अपने वश में कर पाएंगे और अपने मन की बात पूरी करवा पाएंगे आज आपके लिए लेकर आएं कपड़े से वशी करण जिससे आप किसी भी इस्तरी को उसके वस्तर के द्वारा वश में कर सकते हैं महिला के वस्तर द्वारा वशिकरण करके आप अपने मन की बात पूरी करवा सकते हैं किसी इस्तरी को वश में करने के लिए आपको सबसे पहले जिस चीज की जरूरत होगी वो होगी एक वस्तर की और कपड़ों से वशिकरण करने का ये बेहद आसान तरीका है पर आपको कूटना है जबकि उस कपड़े से धागे निकलने ना शुरू हो जाएं साथ ही आपको इस मंत्र का उच्चारण भी करते रहना है जब इस्त्री के कपड़े से धागे निकलने लगें तो उनमें अपनी अनामी का उंगली का रक्त मिलाना है सिर्फ दो बूंद और उसके बाद लौंग के फूल डालने है और इसे अच्छे से कूटना है इसके बाद आपको इसमें कुछ बूंदे चमेली का तेल डालना है और भारवी चक्र बनाना है जिसके बीच में आपको एक मिट्टी का दिया जलाना होगा अब आपका ये मंत्र बोलकर तयार है आप इसे सिद्ध कर चुके होंगे आपको बस करना किया आप इसे 21 दिनों तक आपको इस मंतर का जाप करना है इसके वाद वो इस्त्री आपके वश में होगी जिसका नाम लेकर आपने इस मंतर का जाप किया होगा इस मंत्र का इस्तमाल कर सकते हैं आप अपनी प्रेमिका को वश्मे करने के लिए या फिर किसी भी शादी शुदा या फिर गैर शादी शुदा महिला को वश्मे करने के लिए कुमारी लड़की को वश्मे करने के लिए भी आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों ये एक बहुत आसान तरीका है जिससे आप किसी भी महिला को अपने वश में कर पाएंगे। मंत्र जानने के लिए बाबा जी को कॉल करें, बाबा जी का नंबर आपको वीडियो की स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप नहीं कर पा रहे हैं, इसका पयोग और आपसे ये नहीं हो पा रहा है, तो आप हमारे नंबर्स पर कॉन्टाक्ट कीजिए, गुरु जी आपका ये काम करके देंगे आपको। हमारे वीडियो की स्क्रीन पर आपको कुछ नंबर्स दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर्स पर कॉन्टाक्ट कीजिए और अपना काम करवाईए। अगर आप भी परेशान हैं, आपके जीवन में समस्याएं हैं, तो आप हमारे नंबर्स पर कॉन्टाक्ट करके अपने ज झाल